हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। मेरे चैनल पर आप लोगों को जितनी भी टीचर्स vacancy के नोटिफिकेशन जारी होते हैं, चाहे वह गवर्नमेंट स्कूल के हों, प्राइवेट स्कूल के हों, या फिर ऐसे डिपार्टमेंट की vacancy जिसकी सूचना स्टूडेंट तक नहीं पहुंचती है, बिल्कुल वीडियो के माध्यम से पहुंचाई जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे sainik school chittorgarh की vacancy के बारे में। सैलरी 45,000 पर मंथ जो है यहाँ पर मिलने वाली है। रेगुलर पोस्ट है, कुछ कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी vacancy है। सैलरी के साथ में जो है फ्री रेजिडेंस एंड फूड भी जो है अवेलेबल होगा। सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। sainik school chittorgarh ये ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर आप लोगों को रिक्रूटमेंट में walk in recruitment for various post नजर आएगी। इस पर आप लोग क्लिक कर लेंगे। ये नोटिफिकेशन 13 अप्रैल 2024 का है। sainik school chittorgarh, भीलवा, भीलवाड़ा रोड, चित्तौड़गढ़, rajasthan में। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि सैनिक स्कूल न तो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है, ना ही स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है। ठीक है, ये जो है जो ऑफिसर्स होते हैं उनके द्वारा जो है वो रन किया जाता है। जो भी आर्मी के ऑफिसर्स हैं उनके द्वारा ये चलाया जाता है। On regular basis, regular base पर जो vacancy है जिसमें बीए या बीकॉम 50% मार्क्स के साथ में एटलीस्ट 5 ईयर का एक्सपीरियंस जो है आपके पास हो, क्वार्टर मास्टर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अनरिजर्व कैटेगरी एक पोस्ट है, 18 से लेकर 50 वर्ष उम्र है। पे स्केल इसमें लेवल 5 के अकॉर्डिंग रेगुलर vacancy है ये। 29,200 जो है यहाँ पर आपकी सैलरी 7 सीपीसी के अकॉर्डिंग रहेगी। उसके बाद जो है contractual basis a period of 1 year, जिसमें कंप्यूटर टीचर की vacancy है टीजीटी में, अनरिजर्व कैटेगरी एक पोस्ट है, 21 से 35 वर्ष, 45,000 पर मंथ सैलरी रहेगी। 50% मार्क्स के साथ में बीई, बीटेक कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर इंजीनियरिंग या IT, electronic, electronics and communication या इसके इक्विवेलेंट, या फिर एमसीए, एमएससी आपने 50% मार्क्स के साथ में किया है या कंप्यूटर साइंस या आईटी के साथ में आपने किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट में देखें कि 50% मार्क्स के साथ में अगर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपकी मैथमेटिक्स या फिजिक्स में है या स्टैटिस्टिक्स में है या फिर आपने जो है डिप्लोमा भी अगर पोस्ट ग्रेजुएट किसी भी सब्जेक्ट से किया है और आपके पास जो है post graduate diploma computer application में है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बीएड जो है वो नहीं चाहिए, कंपलसरी नहीं है। अगर किसी ने बीएड किया है तो सही रहेगा, बट कंपलसरी नहीं है। टीजीटी साइंस दो vacancy अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 21 से 35 वर्ष उम्र है, इसमें भी 45,000 सैलरी है। ग्रेजुएशन 50% मार्क्स आपके साइंस स्ट्रीम में होने चाहिए। आपने फिजिक्स केमिस्ट्री एक सब्जेक्ट जरूर पढ़ा हो ग्रेजुएशन में, साथ में बीएड होना चाहिए, सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन रहेगा इंग्लिश।
टीजीटी इंग्लिश की vacancy है, ये भी अनरिजर्व कैटेगरी की एक vacancy है, 21 से 35 वर्ष उम्र रहेगी। टीजीटी में जितने भी पोस्ट है, जितने टीजीटी में जितने भी सब्जेक्ट हैं 45,000 जो है वो पर मंथ सैलरी रहने वाली है। इसमें जो है ग्रेजुएट 50% मार्क्स के साथ में इंग्लिश में बीएड और सीटेट क्वालिफाई। वार्ड बॉय की vacancy है, तीन अनरिजर्व कैटेगरी की है और एक जो है ओबीसी की है। 18 से 50 वर्ष उम्र है और इसमें जो सैलरी है 60,500 पर मंथ है। मैट्रिकुलेशन या इसके इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन आपने क्वालिफाई किया है, converse in English and Hindi, candidate with experience as hostel warden, आपने जो है कहीं हॉस्टल वार्डन के तौर पर जो है वो आपका अनुभव रहा है तो आप यहाँ पर बिल्कुल एलिजिबल हो जाते हैं। जनरल एम्प्लॉय आया की vacancy जो केवल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं, दो अनरिजर्व कैटेगरी की vacancy है, 18 से 50 वर्ष उम्र है, 13,500 पर मंथ सैलरी है। मैट्रिकुलेशन पास या इसके इक्विवेलेंट कोई एग्जाम आपका आपने क्वालिफाई किया हो स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है वॉक इन इंटरव्यू के लिए आपको जाना है। क्वार्टर मास्टर रेगुलर पोस्ट जो है 9 मई 2024 को, TGT science, TGT English, TGT computer science, इसके लिए आपको 6 मई 2024 यानी कि दो दिन, एक दिन बाद ही है। वार्ड बॉय की और जनरल एम्प्लॉय आया फीमेल की 8 मई 2024 को साढ़े सात बजे टाइमिंग है। वॉक इन इंटरव्यू के लिए आपको पहुँचना है समय पर। अब देख लेते हैं procedure to apply for the post. तो एप्लीकेशन फॉर्मेट इसी पीडीएफ फाइल में नीचे दिया हुआ है, अभी हम देख लेंगे। ए फोर साइज paper पर जो है प्रिंट करना है आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड। सबसे पहले इसको पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म जो है उसे आप प्रिंट निकाल लेंगे। ब्लू पेन से ब्लॉक कैपिटल लेटर में आप लोगों को पूरी डिटेल फिल करनी है। अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी लेनी है, उसे अटेस्टेड करना है। आ, साथ में जो है रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको लेना है। नेक्स्ट फोटोकॉपी जो है बर्थ सर्टिफिकेट के लिए, आधार कार्ड, एक्स सर्विसमैन है तो discharge copy, S C S T OBC category है कास्ट सर्टिफिकेट, जिससे कि एज रिलैक्सेशन जो है आपको यहाँ पर मिले, मैरिज सर्टिफिकेट अगर आप शादीशुदा हैं तो, और जितने भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट हैं इनकी फोटोकॉपी, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर है तो, बाकी ज़रूरी नहीं है, और टीजीटी पोस्ट में, और एप्लीकेशन फॉर्म, एनसीसी सर्टिफिकेट अगर है, ए बी सी कोई भी, तो इन सब की जो है फोटोकॉपी लेनी है, इन पे नीचे अपने साइन कर लेने हैं तो ये सेल्फ अटेस्टेड हो जाएँगी। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में आप लोगों को पांच सौ रुपए के डिमांड ड्राफ्ट जो कि प्रिंसिपल sainik school chittorgarh के नाम का होगा। बैंक से जाके बनवा लें या पोस्ट ऑफिस में जाकर भी बनवा सकते हैं, तो आप लोगों को भेज देना है, ठीक है। उसके बाद जो है प्रोसेस ऑफ रिक्रूटमेंट, जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट प्रोसीजर। तो जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जिनके सही होंगे उनको, अ, रिटन test के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। जनरल नॉलेज, इंग्लिश, मैथ्स और सब्जेक्ट test होगा 50 मार्क्स का, जिनके सही डॉक्यूमेंट पाए जाएँगे। उसके बाद जो है स्किल या प्रोफिशिएंसी test जो है quarter master on regular basis इनका रहेगा। फिर वार्ड बॉय का अलग रहेगा 50 मार्क्स का। TGT science, English, computer science के जितने भी कैंडिडेट हैं उनका रिटन test जो है वो 100 मार्क्स का रहेगा। क्लास डेमो होगा, उसके लिए भी बता दिया है कि आपको मार्क्स जो है किस बेस पर देंगे। एक्सप्रेशन के 15 मार्क्स होंगे, क्लास एक्टिविटी अगर आप करेंगे तो 10 मार्क्स होंगे, और क्वेश्चन आंसर अगर रहेगा आपका use of question answer technique 5 marks, motivation of students 5 marks. इस तरीके से जो है ये मार्क्स आपके 100 मार्क्स तक का जो है रहने वाला है। इंटरव्यू रहेगा आपका 100 मार्क्स का, ठीक है। इसमें भी जो है general knowledge, current affair 25 marks के, सब्जेक्ट नॉलेज 50 मार्क्स की, और knowledge of cbse examination by law ये 25 मार्क्स का, ठीक है। इस तरीके से जो है हर पोस्ट के लिए अलग-अलग बताया गया है। देन मेरिट लिस्ट निकलेगी, ऑफर लेटर, उसके बाद अपॉइंटमेंट लेटर, ये पूरा प्रोसीजर रहेगा। लास्ट में जो है ये रहा फॉर्म, ठीक है, इसे आपको लेना है, फिल करना है, अपने डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी लेनी है, उन पे अपने साइन कर लेने हैं और एड्रेस पर भेज देना है। एड्रेस जो है वो आपको यहाँ भी मिल जाएगा, sainik school chittorgarh rajasthan 312012, सबसे ऊपर भी मिल जाएगा, sainik school chittorgarh Bhilwara road Chittorgarh Rajasthan 312021, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर मिलेगा, ताकि आप लोग डायरेक्ट जो है आपके सामने ये पेज ओपन हो जाए और यहाँ पर walk in interview for various post, इस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन चेक कर लें, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.